हेलो सो टेंडेर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में आप लोग को बैटरी एक्स्प्लोजिन के बारे में बताऊंगा और कैसे आप लोग को अपनी बैटरी को एक्स्प्लोड होने से बचाना है इसके बारे में भी आप लोग को यहां पे बताने वाला ह सबसे पहले अगर आप notice करेंगे तो बड़ी-बड़ी brands आज जो मौझू थे इनके smartphones explode हुए और सबसे ज्यादा हम सब लोगों पता है कि Samsung Galaxy Note 7 explode हुआ था launch होने की कुछ time बाद ही हर जगा पे अलग-अलग countries में ये वादा smartphone जो वो explode हो रहा था अब इसका reason यहाँ पे यह था कि इसके अंदर जो battery थी वो faulty थी और Samsung ने clearly बूल दिया था उनके जो CEO होते कि हमारे phone के अंदर phone में कोई भी parts में गरबड़ी नहीं थी हमारे जो battery थी वो faulty थी जो third party वाली थी इस वज़े से third party मतलब उन्होंने दूसरी जगा से battery का order दिया था इस वज़े से यहाँ पे उनकी phone की battery explode हुई इस वज़े से यहाँ पे phone explode हुआ था मतलब phone का जो design था वो battery design में mismatch हो रही थी और कुछ reason की वज़े से battery explode होगे उनको पूरा phone recall करना पड़ा और billions of dollar का नुकसान हुआ था सिफ Samsung ही नहीं बलके Xiaomi के phones, Asus के phones अलगले company के phones आप इस्तेमाल करते कहीं न कहीं cases आए कि इनके phones explode हुए एक आदिया दो बार आप लोग को क्या करना है कि अगर आपको अपने phones को explode करने से बचाना है तो सबसे पहली चीज़ आपको धियान रखना है सबसे पहले तो समझ लो कि phone explode यहाँ पर क्यों होते है जब आप इसको समझेंगे तो obviously आप phone को explode होने से रोक सकते है explode यहाँ पर phone आपका क्यों होता है जो सबसे बड़ा और major reason यहाँ पर यह है उस वज़े से आपका phone blast हो जाता है तो यहाँ पर सबसे पहला जो reason है जिससे आपकी battery explode हो जाती है और वो यह है कि आप अगर अपने phone को अपने हाथ से गिरा देते ची हाँ बार बार आपका phone आप अपने हाथ से गिरा देते आप आज की रहा हो तीन दिन बाद 15 दिन बाद 3 महीने बाद तो वो क्या होता है कि phone तो damage होता ही है आपकी screen तूट जाती है उपर नीचे खरो जाता है back panel तूट जाता है जो भी होता है आपको डर लगता रहे नुकसान हो गया लेगिन आप यह नहीं समझते कि phone की साथ में आपकी battery भी damage हो रही अंदर से चाहे वो आपकी non removal battery हो चाहे वो removal जो भी हो आपकी phone की battery भी damage होती है उस पर खरो जाता है उस वो puncture हो जाती है या अंदर की cells होती है वो move हो जाती है क्योंकि जो भी phones आपको मिलते आजकल अक्सर वो lithium-ion batteries होती है और इस वज़े से ही यहाँ पर आपकी battery ज्यादा damage को prone हो जाती है इसलिए यहाँ पर आपका phone अगर अंदर गरबड़ी हो जाती है उपर की गिरने के साथ-साथ तो वो जो cells move होते है उससे आपको short circuit भी battery में हो सकता है इसलिए आपका phone explode होता है तो यह भी एक बड़ा reason है कि आप बार बार अपने phone को अपने हाथ से गिरा रहे और सोच रहे है चलो ठीक है काच बना दिया बैक पैनल रिचेंज कर दिया लेकिन यह नहीं पता कि बैटरी को भी अंदर डैमेज हो रहा है फिर उसके बाद अगर आपकी बैटरी तूट चुकी है नुकसान में अंदर से आपको तो पता नहीं है आप यूज कर रहे फोन गरम हो रहा है तो obviously एक इनसान पूब है इसको मतलब जाता कि आप अपनी बैटरी जो भी को नुक्सान हो जाता है यहाँ पे दूसरी छीज यह प्हलं की बैटरी wie नन इसको गला दवा की जान से मार है उसका मतलब होता है कि आप अपनी फोन की बैटरी के लिए 3rd party charger का इस्तेमाल कर रहे हैं चाए जी की आप उसके अंदर दूसरी बैटरी लगा नहीं सकते तो क्या यह पार्ट तो में हटा रहे तो लेकिन हा थर्ट पार्टी चार्जर थर्ट पार्टी केबल से भी यहां पर केसस आये सामने जहां पर फोन एक्सप्लोड हुए ची हां यहां अगर आप लंबॉरगी या फिर फरारी जैसी गाड़ी को एक ऐसे इलाके में चला रहे जापर बहुत सारे घड़े बहुत सारे स्पीड ब्रेकर से तो वह बराबर उस इलाके में नहीं चल पाएगी क्योंकि ऐसी गाड़ी यह रस्ते भी ऐसी होने चाहिए चो क जिहान रखना पड़ेगा अच्छी चीज़ यूज़ करो ताकि आपकी बैटरी भी हेल्दी रहेगी और फोन एक्स्प्लोड नहीं होगा तो यहां पर अगर आप तूसरे थाट पाड़ी चीज़ का इस्तवाल करते तो यह एक मेजर रीजन है जिससे आपका फोन एक्स्प अपने आपका फोन की चरण करें और वो चार्ज भी हो रहा है अकथर की और केसस आए कि फोन चार्च पे लगते और तभी explode हो जाते है reason ये भी होगा कि ऐसा नहीं कि आपने phone को ठंडा रखा है और phone को charge कर रहा है आपने normal काम किया है बहुत कुछ किया है उसको गरम कर दिया और जब जाके charge कर रहे हैं तो obviously यार उसको सास देने का मौका दो overcharging से आपको यहाँ पर बचना पड़ेगा आपको phone को limited यहाँ पर जो टाइम से charge करना है और तभी आप अपने phone को explode होने से बचा सकते हैं और यहाँ पर जो final issue आता है battery explode का और यह सबसे common sense वाला issue है और वो है आपका phone overheating से overheating क्या होता है कि आपने अपने phones को मतलब phone को इतना ज़्यादा खेला है इतना ज़्यादा use क्या है इतना गरम हो जाता है कि मैं आपसे क्या बता हो यहाँ तक कि recently यहाँ पर को Xiaomi का शैच्छी को phone था पता नहीं वो यहाँ पर एक बंदा charge में लगा कि PUBG खेल रहा था charger भी third party का तो phone तो explode होगा ही होगा तो यह भी एक major reason होता है कि overheating से भी आपका phone explode होता है आप आज अपने phone को खेल रहे खेल रहे खेल रहे 5-6 दिन 15 दिन 3 महिने 6 महिने फिर अगर आप अपने phone को जेब में लेके गुमते है कहीं पे भी जब battery उसकी life खतम हो जाती है तो यह भी एक major reason है आपको धियान रखना पड़ेगा कि overheating से भी आपको यहाँ पर बचना पड़ेगा तो यहाँ पर यह रहा एक तरीका जिससे आपके battery जो phone की explode होती है और एक और चीज़ luck भी होता है नसीत की भी बात है कभी हो भी जाती है अच्छी कासी battery चलते चलते वो भी explode हो जाती है लेकिन safety is the main priority आगर safety रखते है तो obviously आपके battery explode नहीं होगी तो इन चीज़ों का आपको धियान रखना पड़ेगा लेकिन safety रखने के लिए सबसे बड़ी चीज़ आपको यहाँ पर धियान रखने पड़ेगी तो third party charger रों cable से आपको यहाँ पर बचना है आप लोग को अपने phone को charge पर लगा कि इस्तिमाल नहीं करना है ध्यान रखना है यह बहुत ही बड़ा reason है इस वज़े से आपके phone explode हो सकता है आपको phone को बार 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 चार्ज नहीं करना है बार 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 चार्ज करने से भी आपका phone battery जो वो explode होती है 99% तो नहीं होगा लेकिन एक परसंट में शायद आपका भी phone हो जाए तो क्या पता explode हो जाए तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा उसके बाद आपके phone को आपको limited मत्बए एक sas लेने का मोखा देना है इतना भी नहीं करना है के phone आपको एकदम गरम हो जाए жизни फड़ा खेलो थांडा होने तो फिर खेलो यूज करो थांडा होने तो फिर खेलो जादा ही जादा अगर आपके phone को गरम कर दोगे प्रवाल करो यही एक तरीका है जिससे आप अपने फोन को एक्स्पोड होने से बचा सकते हैं तो इतना ही तर दोस्तों इस वीडियो के तर मैंने सुचा आप लोग को बता दूँ कि फोन आज क्यों अपने फोन को एक सकते हैं अगर सब्सक्राइब